हेलो हेलो साथियों नमस्ते। आज की हमारी लाउड टॉक की चौथी कड़ी में मैं आपके सामने हाजिर हूँ। आज कुछ तकनीकी दिक्कतों के कारण 10-12 या 13 मिनट का शायद देरी हो गई है, इसलिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। कल ईरान के <clears throat> मेजर जनरल पिछले तीन जनवरी को उनका <clears throat> बगदाद एयरपोर्ट पे आतंकवादी हमले में देहांत हो गया था। उसको लेके मैं दूसरे वेबिनार में था, इसलिए कल ये नहीं हो सकी। तो आज मैं आपके सामने मुखातिब हुआ हूँ। तो नमस्कार। आज का विषय है भारतीय उपमहाद्वीप की बंटवारे की कहानी, सुरेश खैरनार की जुबानी। आए 2020 में, वैसे तो आज हमारा इस साल का आखिरी दिवस है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर। कल से हम नए साल में प्रवेश करने जा रहे हैं 2021। लेकिन भारतीय उपमहाद्वीप के हिस्से में तिहत्तर साल पहले 1947 देश की आज़ादी के साथ साथ देश का बंटवारे का भी जो दुख, जो जख्म पूरी भारतीय महाद्वीप को आज भी परेशान कर रहा है और भारतीय उपमहाद्वीप की जो कई समस्याएँ हैं उसमें से सबकी जड़ में मेरे अपने हिसाब से मुख्य समस्या है भारत का बंटवारा। हालांकि अंग्रेज, फ्रेंच, डच जो जो लोग दुनिया भर में सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी से एक तरह से कोलंबस और वास्को डी गामा से भी अपन पीछे जा सकते, पोर्तुगीज भी रहे हैं उसमें। यानी मुख्य रूप से पिछले 200-300 सालों का इतिहास में ये जो यूरोपियन कंट्रीज के जो लोग हैं, जो दुनिया का अलग-अलग कारणों से जो खोज करने के नाम पे जो निकले, तो उन्होंने जो अलग-अलग इलाकों को गुलाम करने का जो काम किया, मेरे सामने ये नेल फर्गूसन की द एम्पायर नाम की किताब है। इस किताब में 500-600 पन्नों में फर्गूसन साहब ने बड़े गर्व के साथ ब्रिटिश एक छोटा सा एक मामूली सा मुल्क जो भारत के किसी भी एक राज्य के भी शायद साइज़ का नहीं है, वैसे तो भौगोलिक रूप से तो वो आज के वर्तमान जम्मू कश्मीर के साइज़ का है, लेकिन किस ढंग से पूरी दुनिया के रेगिस्तानी इलाके जिसको अरबस्तान बोलते, अरब मुल्क बोलते, वहाँ से लेके पूरे विश्व के जंगलों वाला इलाका जिसको अफ्रीका बोलते और एशिया, इस ढंग से विश्व के लगभग सभी तरह के हिस्सों पर, और इतना बड़ा एम्पायर शायद ही किसी, हम बहुत बड़े सम्राटों का नाम लेते रहते, लेकिन ब्रिटिश एम्पायर की इतनी जियोग्राफी और इतना कब्जा दो दो सौ तीन तीन सौ सालों तक रखने का इतिहास नहीं है। और यही ब्रिटिश, यही फ्रेंच, यही पोर्तुगीज, यही डच, ये जो अलग-अलग जो लोग हैं जिन्होंने अपनी कॉलोनीज बनाई थी समय-समय पे, ये बंटवारे के जख्म स्ट्रेटेजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ये सिर्फ उन देशों को आज़ादी देते देते ये बहुत <clears throat> उदार मन से गए नहीं है। इन्होंने स्ट्रेटेजिकली ऐसे ऐसे देशों के बंटवारे के पाप किए हैं जिसमें भारत के हिसाब से तो हम ज़्यादा गौर आज उसी पर करेंगे, लेकिन संक्षेप में मैं कल जिस ईरान को लेके बोल रहा था, अरब इजराइल वाला जो मसला है, उसका भी 1948 में 14 मई को इजराइल की स्थापना करना, पैलेस्टाइन को तोड़ना, वियतनाम है, कोरिया है, सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में जर्मनी की बात है, और 91 मतलब बीसवीं शताब्दी में भी सोवियत रशिया का कोलैप्स होने के बाद में पोलैंड, युगोस्लाविया किया। आज युगोस्लाविया के नाम का कोई मुल्क दुनिया में अभी बचा नहीं है, उसके 3-4 टुकड़े हो चुके हैं। तो इस ढंग से विश्व में बंटवारे के जख्म या बंटवारे के अनुभव दुनिया के काफ़ी मुल्कों के हिस्से में आए हैं, जिसमें भारत भी एक है। और हम खुद भारतवासी हैं, हम, मैं खुद भारतीय नागरिक होने के नाते भारत के ही समस्याओं के लिए मेरी ज़िंदगी के 50 साल के बेहतरीन समय मैं दे रहा हूँ। तो इसलिए मेरे अपने खुद के आकलन के अनुसार भारत की जो कई सारी समस्याएं जो है, जिसको लेके बहुत सारे आंदोलन समय समय पे चल रहे, वर्तमान में भी चल रहा है, इनमें एक कारण बहुत बड़ा बंटवारे का भी कारण है। कई लोगों को लगा था कि बंटवारे से इस उपमहाद्वीप की समस्या हल हो जाएगी, लेकिन अनुभव ये बता रहा है 73 साल का जो सफ़र है भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश, तो शुरू में तो उन्नीस सौ छियालीस सैंतालीस में भारत पाकिस्तानी नाम से बंटवारा हुआ था और ईस्ट पाकिस्तान वेस्ट पाकिस्तान वो बहुत हास्यास्पद बंटवारा था, क्योंकि बीच में डेढ़ दो हज़ार तीन हज़ार किलोमीटर का भारत और उसके बाद में एक पाकिस्तान और दूसरा पाकिस्तान पश्चिम में। तो ये एक सचमुच एक दीवानेपन की हद पार करने वाला डिसीजन लगता है जो 25 साल के भीतर ही कोलैप्स हो गया, और वो भी भाषा के नाम पर। धर्म तो एक ही है, उस पर मैं फिर अलग से कभी बांग्लादेश की निर्मित को कल 2021 शुरू हो रहा तो 1971 में बांग्लादेश बना है, तो 50 साल के बहाने भी मैं लाउड टॉक में बांग्लादेश की निर्मित का क्या इतिहास है, कैसा, उस पर मैं फोकस करूंगा। आज मैं उस पर ज़्यादा नहीं जाता, मुख्यतः आज मैं <clears throat> लक्ष्य रख रहा हूं भारत पाकिस्तान के बंटवारे का। तो भारत पाकिस्तान के बंटवारे का बहुत पीछे अगर हम जाएंगे तो और भी सौ सवा सौ साल का थोड़ा बैक में जाना पड़ेगा। अठारह सौ सत्तावन का जो एक पहला स्वतंत्रता आंदोलन जिसको बोला जाता है, और कल भी मैंने कहा कि विनायक दामोदर सावरकर की खुद की अठारह सौ सत्तावन की किताब है जिसको मैं बचपन से पढ़ा हूँ। तो अठारह सौ सत्तावन बहादुर शाह जफर के नेतृत्व का ये पहला भारत का मुसलमान हिंदू सब तरह की कौमों का मिलके एक ज्वाइंट एफर्ट था, संयुक्त मोर्चा था, जिसने <clears throat> पहली बार आज़ादी के लिए अंग्रेज़ों से लोहा मोल लिया था। और अठारह सौ सत्तावन में वो हार गए, बहादुर शाह जफर को अरेस्ट करके रंगून रखा गया। और उसके बाद से एक मुश्त ब्रिटिश राज कायम हुआ। ईस्ट इंडिया कंपनी की जगह पे टोटल ब्रिटिश एम्पायर बोला जाने लगा। पहले तो एक कंपनी राज करती थी अठारह सौ सत्तावन के पहले तक। अठारह सौ सत्तावन के बाद में ब्रिटिश पार्लियामेंट की आंखें खुल गई कि उनको लगा कि इस ढंग से इतने बड़े सब कॉन्टिनेंट को हम एक कंपनी के हवाले नहीं कर सकते, तो वो टोटल ब्रिटिश एम्पायर के अंदर भारत चला गया। और उसके बाद से उन्नीस सौ सैंतालीस के तक, यानी लगभग नब्बे साल का जो दौर है, उसमें अठारह सौ सत्तावन और उन्नीस सौ सैंतालीस का जो पूरा बीच वाला जो समय है, इसमें कई सारी ऐसी घटनाएं हैं जिसमें हमारे बंटवारे की अलग-अलग तरह की बीज डालने के काम किए गए हैं। क्योंकि अठारह सौ सत्तावन के युद्ध में हिंदू और मुसलमान दोनों मिलके ही लड़े थे, उसमें हम कई नाम ले सकते हैं जिसमें और अलग <clears throat> मेरे ख्याल से समय चला जाएगा। लेकिन तब अंग्रेजों की आंखें खुली कि ये हिंदू और मुसलमान मिलकर अगर लड़ाई करेंगे तो हमको बहुत ज़्यादा समय भारत में राज करने को नहीं मिल सकता है, और इसलिए अंग्रेज़ों ने जो भी विश्व के और भी जगह पे उन्होंने इसी ढंग से काम किया है, लेकिन मुख्यतः भारत में तो उनके लिए बहुत आसान था, हिंदू और मुसलमान। उसके बाद में फिर दलित भी जुड़ गए और भी कई सारे <clears throat> मसले थे, सिखों को भी उसमें उन्होंने अलग से हैंडल किया। तो इस ढंग से डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी के अंतर्गत भारत में एक तरह से अंग्रेज़ों की ही शह से 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना की गई। और भी उसके पीछे जा सकते हैं हम अलीगढ़ स्कूल, जिसका मैंने दो दिन पहले के टॉक में उल्लेख किया था। सर सैयद अहमद साहब ने अलीगढ़ स्कूल बना के जिस ढंग से अंग्रेज़ों की सेवा करने की और अंग्रेज़ों को प्लीज़ करने की कोशिश की, वो भी एक बीज के रूप में देखा जा सकता है। लेकिन विधिवत रूप से 1906 में ढाका के नवाब आगा खान, प्रिंस आगा खान और कुछ मुस्लिम जमींदार नवाबों ने मिलके एक राजनीतिक इकाई की स्थापना की, कांग्रेस की स्थापना के 20-21 साल के पश्चात। अठारह में तो कांग्रेस स्थापित हो गई थी, अभी अभी 28 दिसंबर को उसका 136वां स्थापना दिवस मनाया गया। तो उसको देखते हुए एक्सक्लूसिव मुसलमानों की एक राजनीतिक इकाई के रूप में मुस्लिम लीग नाम की पार्टी की घोषणा की गई और उसके चाल ढाल देखने के बाद में तीन चार साल के भीतर ही हिंदू महासभा, जिसका मुख्य केंद्र नागपुर भी है, कलकत्ता भी है, तो हिंदू महासभा उसके पैरेलल दो तीन साल के पश्चात बनाई गई। और इस ढंग से भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन को कमज़ोर करने के लिए ये सब चीज़ों का इस्तेमाल अंग्रेज़ों ने समय समय पे बखूबी किया है। तो मुस्लिम लीग की स्थापना और उसके बाद में उस मुस्लिम लीग का नेतृत्व जब 1930 के बाद में बैरिस्टर मोहम्मद अली जिन्ना के पास में आया, जो मोहम्मद अली जिन्ना कांग्रेस के प्रमुख नेताओं में उनका शुमार होता था, स्वतंत्रता आंदोलन के नेताओं में उनकी भी गिनती की जाती थी, लेकिन वो जिन्ना, एक तो उनकी व्यक्तिगत महत्वाकांक्षा भी मैं कहूँगा, पर्सनैलिटी कल्ट भी कहूँगा, और दूसरा खुद वो शिया कम्युनिटी होने के कारण हार्डली वो सेकंड जनरेशन के ही शिया मुस्लिम होने के उनका रिकॉर्ड मिलता है। उनके पूर्वज तो पहले हिंदू ही थे। मछली का व्यापार करने के कारण मोहम्मद अली जिन्ना के पूर्वजों ने आगा खान साहब का कहीं एक प्रवचन सुना उन्होंने गुजरात में, मुख्यतः ये लोग सौराष्ट्र के हैं।
तो उसके बाद से उन्होंने तंग आकर, क्योंकि मछली की बू आती थी उनके शरीर को, वो देखकर अन्य लोग उनको थोड़ा हेय दृष्टि से देखते थे, बोलते भी थे कि भाई दूर हटो, तुमसे बदबू आ रही है। तो ये सब चीज़ों से वो थोड़े अपमानित भी होते थे। और हिंदू मुसलमानों के अलगाव में ये भी एक वजह काम करती है। बंटवारे के ऊपर आप बीबीसी ने बनाई हुई फिल्म अगर देखोगे तो उसमें एक हिंदू शरणार्थी जो भारत में आए हुए, अभी उनकी उम्र शायद अस्सी नब्बे साल की होगी, उनका इंटरव्यू अगर आप गौर से देखोगे, वो कोई पॉलिटिकल फिगर नहीं है, वो कोई सोशल एक्टिविस्ट भी नहीं है, एक आम पाकिस्तान से विस्थापन के शिकार आदमी के मुंह से मैंने सुना कि ये जो छुआछूत वाला जो पचड़ा है हिंदू धर्म में का, जिसका अनुभव अस्पृश्य को तो दिन प्रतिदिन आज भी होता है, बाबा साहब आम्बेडकर खुद उसके भुक्तभोगी थे, उन्होंने भी घोषणा की थी येवला में 1935 में कि हिंदू के रूप में पैदा हुआ लेकिन हिंदू के रूप में मरूंगा नहीं। और उन्होंने 1956 में इसी नागपुर में अपने लाखों अनुयायियों के साथ में बुद्ध धर्म स्वीकार किया था और आज भी वो प्रक्रिया जारी है। तो मैं तो समय समय पे बार बार कहते रहता हूँ, और स्वामी विवेकानंद जी ने भी खुद कहा है कि ये बिल्कुल पागलपन है कि तलवार एक हाथ में और कुरान दूसरे हाथ में लेकर इस्लाम का आगमन भारत में हुआ नहीं है। भारत में आगमन होने की मुख्य वजह है भारत की जाति व्यवस्था, और इसी कारण इस्लाम से लेकर ईसाई धर्म तक भारत में जो भी थोड़ा बहुत प्रसार हुआ है, उसमें का मुख्य कारण हमारी जो छुआछूत वाली बीमारी, अस्पृश्यता की जो बीमारी है, जाति व्यवस्था की जो बीमारी है, और वो हमारे बंटवारे की भी एक तरह से मैं कारणों में से एक कारण मानता हूँ, क्योंकि इतनी बड़ी संख्या में धर्मांतर जो हुआ है लोगों का, क्योंकि मूल अफगानी, मूल ईरानी, मूल मुगल, जो भी कोई आज आप ढूंढने जाओगे तो एक भी शायद नहीं मिलने वाला है। ये जो भी कोई आपको बांग्लादेश से लेके उत्तर प्रदेश से लेके बंगाल से लेके बिहार से लेके कश्मीर से लेके देश के किसी भी, या पाकिस्तान में भी, वर्तमान पाकिस्तान में भी मैं दो बार गया हूँ, पेशावर तक और क्वेटा तक जाके आया हूँ, और हमने देखा है कि हम अगर थोड़ी सी उनकी तरह से उर्दू बोलने लग जाए, मेरे जैसे ये सब अगर कपड़े पहनना शुरू कर दे, तो वहाँ तो कोई पहचान भी नहीं सकता। इतने हम एक जैसे दिखने वाले हैं, जबान अगर बोलने लगे तो थोड़ा शायद <clears throat> पता चल जाएगा। तो मुख्य मसला इस देश के ये जो भी आरएसएस वाले लोग बोलते रहते हैं हिंदू मुसलमान हिंदू मुसलमान, तो इसके लिए जिम्मेदार आरएसएस जिस मनुस्मृति का समर्थन करता है, जिस जाति व्यवस्था का समर्थन करता है, ये भी एक बहुत बड़ा कारण है। और इसीलिए भारत में आज भी कम से कम 25 से 30 करोड़ या 35 करोड़ भी हो सकते हैं अगर प्रॉपर सेंसस किया जाए। तो दुनिया से पाकिस्तान, बांग्लादेश से तो है ही ज़्यादा संख्या, इंडोनेशिया शायद थोड़ा सा कुछ कदम आगे है, लेकिन कल वो भी पीछे हो जाएगा। तो सिंगल लार्जेस्ट पॉपुलेशन दुनिया की भारत में आज हो गई है और इसके लिए भी हिंदू धर्म की जाति व्यवस्था जिम्मेदार है। अब वो जो हज़ार बारह सौ या तेरह चौदह सौ साल हम तो कहते इस्लाम के समय भी इस्लाम का आगमन भारत में केरल के तटबंध पे शुरू हो गया था। इस्लाम का भारत का आगमन इस विषय पे लगे तो मैं अलग से भी कभी टॉक करूंगा, आज मैं उस पर ज़्यादा समय नहीं गवाता, मुख्य फोकस मैं बंटवारे के ऊपर रखता हूँ। तो मुसलमानों में और हिंदुओं में जो एक तरह से मनमुटाव या भेद, बहुत लोग गंगा जमुनी संस्कृति, बहुत लोग हिंदू मुस्लिम भाई भाई वगैरह बोलते हैं, लेकिन वास्तविक तथ्य ये स्वीकार करना पड़ेगा कि अंदर से जो सनातनी हिंदू है या जो भी हिंदू अपने आप को कहते हैं, वो लोग मुसलमानों के साथ में कंफर्टेबल नहीं है। मैं मेरा अनुभव बताता हूँ। मैं कश्मीरी पंडितों के कैंप में 2006 में और उसके बाद मैं 2016 में भी गया हूँ और 10 साल के भी पश्चात, वैसे भी समय समय पे जाते रहता हूँ। तो 2016 के समय जब मैं गया था, उधमपुर के पास में जागृति नाम का कैंप मनमोहन सिंह जी के समय में, उसको बहुत अच्छा सीमेंट कंक्रीट का मकानों में अभी मैंने देखा है। 2006 में गया था तो वो सब टीन के घरों में रहते थे, आज वो पक्के मकानों में है, फ्लैट सिस्टम में है वो। तो अंजलि नाम की एक 35 साल की महिला जिसने हमको चाय वाय भी पिलाई, वो हम बैठे थे त्रिलोकीनाथ पंडित नाम के एक बुजुर्ग कश्मीरी पंडित के घर में, जो उनके नेता भी है कश्मीरी पंडितों के, और उन्हीं के घर में मैंने फोटो देखी थी मनमोहन सिंह जी ने उस कैंप का उद्घाटन करने की, और वो त्रिलोकीनाथ जी को चाबी उन घरों की देते हुए, तो इसलिए मैं चुन के उन्हीं के घर में बैठा था। तो उनके घर में शायद कोई फैमिली मेंबर्स महिलाएं दिख नहीं रही थी, तो उन्होंने आवाज़ देकर, अंजलि थोड़ा भाई चाय तो बना पिलाओ। तो सामने के दरवाजे से एक पैंतीस छत्तीस साल की महिला हाथ में चाय का ट्रे और कुछ बिस्किट वगैरह लेके आई थी, और ट्रे रखने के बाद में बैठकर उसने कहा कि खैरनार साहब, मैं आपको जब मैं पंद्रह सोलह साल की थी तब भी मैंने आपको देखा है। आप उस समय हमारे टीन के पत्थर वाले मकानों में हम जब रहते थे, उनमें आप कई मकानों में गए थे, लोगों से बातचीत की थी और आप चलो कश्मीर का नारा दे रहे थे। क्योंकि मैं कश्मीर के बारे में लगभग चालीस सालों से काम कर रहा हूँ और कश्मीरी पंडितों को कश्मीर से जो भी कारण है उस पर अलग से कश्मीर के ऊपर कभी बोलूँगा तो मैं कहूँगा, लेकिन अंजलि ने मुख्य रूप से मुझे जो इंगित किया कि आपको मैंने दस साल पहले भी देखा है और अभी भी आप शायद वही मंशा से आए होंगे, तो मैं आपको साफ कर देती हूँ, हम कश्मीरी पंडित मुसलमानों को म्लेच्छ समझते हैं, यानी अस्पृश्य समझते हैं, और हम उनको हमारे घरों में बराबरी में बैठने नहीं देते, उनके लिए अलग बर्तन होते हैं और हम उनका खा, हाथ का खाना कभी खाते नहीं है। ये एक वर्तमान तीन चार साल पहले की, पैंतीस साल की, जो अभी चालीस की भी नहीं हुई होगी, ऐसी एक महिला, ये एक प्रातिनिधिक ओपिनियन मैं बताता हूँ, जो मैंने बीबीसी की पार्टीशन की फिल्म के हवाले से एक <clears throat> विस्थापित हिंदू जो भारत में बसे हुए हैं उनका इंटरव्यू के भी इसमें मैंने गौर किया। वो भी कहते हैं कि पानी पीने से लेके हर बात में ये जो छुआछूत वाला जो चक्कर है हिंदू धर्म का, ये मुसलमानों को हिंदुओं के प्रति होस्टाइल करने में, हिंदुओं के प्रति रिएक्शनरी बनाने में भी एक तत्व बहुत काम किया है और ये बहुत मूलभूत तत्व है। मैं राष्ट्र सेवा दल का सैनिक हूँ, मैं बार बार कह रहा हूँ, जाति धर्म निरपेक्ष समाज बनाने का सपना लेकर हम लोग अस्सी साल से जद्दोजहद कर रहे हैं और एक संगठन 1925 में इसी नागपुर में बना है, वो हिंदुओं का संगठन करने के लिए निकला है। आपातकाल में हम लोग जेल में साथ में थे और उस समय मैं उनको कहता था कि मैं तो आपको सेकुलर बनाने की कोशिश नहीं करूंगा, आप अगर हिंदुओं का संगठन कर रहे तो जरूर कीजिए, लेकिन कौन से हिंदुओं का? क्योंकि इस देश में अगर सौ करोड़ हिंदुओं की आबादी अगर पकड़ लेते हैं तो सौ करोड़ में अस्सी से पचासी प्रतिशत हिंदू जो है वो पिछड़े, दलित, आदिवासी, इस ढंग के अलग अलग कैटेगरीज में आते हैं। वो खुद अपने आप को किस ढंग से महसूस करते हैं, इसका कभी आप लोगों ने जायजा लिया? और इतने दिनों से संघ की स्थापना की है तो आपने इस जाति व्यवस्था के खिलाफ, इस गैर बराबरी के खिलाफ सामाजिक कोई एक आधा कदम, जिस ढंग से हमने एक गांव एक कुआं का आंदोलन किया, जिस ढंग से हमने अंतर्जातीय शादियों का, अंतर्धर्मीय शादियों का भी किया, अब तो आप अंतर्धर्मीय शादियों को बैन करने का भी बिल जगह जगह ला रहे हो जो कि संविधान के विपरीत है। हम तो वो लोग हैं, बाबा साहब का सपना कि जब तक अंतर्जातीय अंतर्धर्मीय शादियां नहीं होती तब तक इस देश में सही मायने में एकता, सही मायने में समता नहीं आ सकती। हम लोग वो है।
हमने भी व्यक्तिगत जीवन में अपने अंतर्जातीय शादी की है खुद। ये हमारा अभियान है। राष्ट्र सेवा दल के जो कई तरह के कार्यक्रम है, उसमें का एक अहम कार्यक्रम है, तरुण लड़के लड़कियों को अगर कल जाके शादी करने की इच्छा है तो वो बगैर दहेज से, बगैर किसी ज़्यादा कर्मकांड से, बगैर ज़्यादा खर्चा या तामझाम किए अंतरजातीय अंतर्धर्मीय शादियों का हमारा अभियान है। और हम टंके के चोट पे कह रहे, लव जिहाद के बिल लाने वालों के भी लिए हम चेतावनी दे रहे कि हम बिल्कुल ये सब चीज़ों के <clears throat> हिमायती है, क्योंकि ये भेद मिटाने के लिए, क्योंकि हमारे बंटवारे के बीज में के बीजों में का ये एक महत्वपूर्ण बीज है। मुसलमानों के बारे में हिंदुओं के मन में और मुसलमानों को हिंदुओं के बारे में ये जो विभेद के जो बीज है, इसमें ये विषमता वाला, अस्पृश्यता वाला, छुआछूत वाला मामला बहुत बड़ा मायने रखता है। कोई इसको कबूल करता नहीं, कोई कहता नहीं है, कोई लिखता नहीं है, लेकिन मैं शायद एकमात्र आदमी हूँ जो बार बार कहता हूँ, और ये मैंने कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक कहा है कि भारत में इस्लाम का या किसी भी और धर्मों का आगमन जो हुआ है वो जाति व्यवस्था के कंधे पे बैठ के हुआ है। महात्मा गौतम बुद्ध, महात्मा महावीर, भगवान महावीर से लेके सभी लोगों को ये बगावत आज से दो दो ढाई ढाई हजार साल पहले करनी पड़ी है। और आधुनिक काल में बाबा साहब का नाम ले सकते हैं, जो 1956 में उन्होंने की थी इसे नागपुर में। तो भारतीय बंटवारे के जो कारण हैं, पॉलिटिकल कारणों पर तो मैं आऊँगा ही, लेकिन सामाजिक रूप से ये जो बीज डाला गया, मुगल आए, मुगलों ने खुद या अफगानियों ने या ईरानियों ने खुद कोई अपने तरफ से बहुत ज़्यादा धर्मांतर की कोशिश नहीं की है। कुछ लोग तो खुशी खुशी हुए हैं उनके राज में कुछ पदों को पाने के लिए, और कुछ लोग हिंदू जाति व्यवस्था जो आज भी मंदिरों में न जाने देने के और कई तरह के भेदभाव के कारण बने हैं, ये मुझे कश्मीर में कश्मीरी मुस्लिमों ने भी कहा है कि हम तो भाई हिंदू पंडितों के पाखाना साफ करने वाले, मोची जूता बनाने वाले, उनके घर साफ करने वाले, उनके गाय और उनके खेतों में काम करने वाले, इस ढंग का चित्र है। ये भी एक वास्तविकता है। हमारे बंटवारे के बीजों में के इन बीजों को आपको ध्यान में लेना होगा। बांग्लादेश में भी मैं गया हूँ, वहाँ भी ये मामला है। बांग्लादेश के मेजोरिटी मुसलमानों में लगभग 80-90% मुसलमान भले ढाका के नवाब रहे होंगे, लेकिन जमींदारी हिंदुओं के पास में थी। कश्मीर में भी 130 से 35 सरदार थे कश्मीरी राजा के, हरि सिंह से, वो सबके सब डोगरा या हिंदू पंडित थे। तो इस ढंग से जो हायरार्की है सामाजिक आर्थिक, ये भी हमको स्वीकार करनी पड़ेगी। तो हिंदू मुसलमानों को लेके जो मुल्क बनने वाला जो पचड़ा है, इसमें हमारा एक बहुत बड़ा एक सामाजिक विभेद वाला मामला जो आज भी संघ परिवार या बहुत सारे ऐसे सनातनी लोग कबूल करने के लिए तैयार नहीं, उल्टा वो हमारे जैसे ही लोगों को टारगेट करके, जैसे कलबुर्गी, पानसरे और दाभोलकर जी को इन्हीं सब चीज़ों के खिलाफ बोलने लिखने के कारण ही मारा है। इतने जालिम है। महात्मा गांधी को भी मारने का कारण सिर्फ पचपन करोड़ देने वाला नहीं है। वो महात्मा गांधी 1920, आज हम 2020 में बात कर रहे हैं, इसी नागपुर के कांग्रेस अधिवेशन में उन्होंने अस्पृश्यता निर्मूलन का प्रस्ताव रखा था। अस्पृश्यता हिंदू धर्म के ऊपर का कलंक है, ये उन्होंने आज से सौ साल पहले बात कही थी, लेकिन वो गई ऐसा आज भी नहीं लग रहा है, जिसको मराठी में कहावत है, जाति नहीं वो जात। तो ये जिन कारणों के कारण धर्मांतर का जो हुआ है, जिसको जिस धर्मांतर को लेकर संघ परिवार गाय बगाए बोलते रहता है, किताबें भी उनकी इसके ऊपर एकदम डिस्टॉर्टेड और गलत और इग्नोरेंट ढंग से लिखी गई चीजें हैं। ये विषमता मूलक समाज व्यवस्था का जो मूल कारण है, उसको अगर हम नहीं रोशनी डालेंगे, उसको कबूल नहीं करेंगे, उसको लेके काम नहीं करेंगे, तो ये मसला और भी आगे जाके कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है। तो वर्तमान में तिहत्तर साल के बंटवारे की अगर हमको चर्चा करनी है, तो ये जो इतिहास में हुई है गलतियां हैं, इनको अगर हम स्वीकार नहीं करेंगे तो कहीं आगे नहीं बढ़ सकेंगे। और इसी का फायदा उठाया, इसके पहले भी आने वाले आक्रामकों ने उठाया और अंग्रेजों ने तो बहुत खुल के उठाया। अंग्रेजों ने बहुत चतुराई से इन सभी सेक्शंस को बाकायदा हैंडल किया। 1906 में मुस्लिम लीग कोई अकेले अपने पाँव पे खड़ी नहीं हुई है, या हिंदू महासभा भी। इनको बहुत अच्छी तरह से हवा देने का काम अंग्रेजों ने किया है, क्योंकि वो चाहते थे कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन को अगर इस ढंग से कमजोर करना है तो अलग-अलग तत्वों को हाथ में रखकर उनको विभाजित करके डिवाइड एंड रूल, तो उस ढंग से वो पॉलिटिक्स करते रहे। और उसका रिफ्लेक्शन सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में जब कांग्रेस ने कहा था 1942 का प्रस्ताव पारित करने के बाद में भारत छोड़ो और हमें युद्ध के प्रयत्न में हमारी बगैर कंसेंट ले, हमसे बगैर चर्चा किए आप जो शामिल हो गए कि भारत भी इसमें है करके, जो हमें नामंजूर है। और इस बात को लेके जो कांग्रेस ने इस्तीफे दिए थे देश भर के अलग-अलग उस समय के प्रदेशों में, जो बाद में बहुत रीऑर्गेनाइज होके अलग नाम हो गए आजकल, लेकिन उस समय संयुक्त प्रांत, बॉम्बे प्रोविंस और इस ढंग के जो अलग-अलग नाम थे, मद्रास प्रोविंस, उस जब उस समय की सरकारों में से कांग्रेस ने लगभग सभी जगह से इस्तीफे दे दिए थे उन्नीस सौ उनचालीस में, यानी बयालीस से भी तीन साल पहले।
अंग्रेज़ों के युद्ध के निर्णय को लेकर, सेकंड वर्ल्ड वॉर में शामिल होने को लेकर। और इसी का फायदा उठाकर बैरिस्टर मोहम्मद अली जीना और विनायक दामोदर सावरकर, बहुत हैरानी वाला तथ्य है, लेकिन ये लोग कांग्रेस के गैरहाजिरी में अंग्रेज़ों के बाकायदा उनको मिलकर अंग्रेज़ों को उन्होंने समझाया कि हम गवर्नमेंट बनाएंगे और आपके युद्ध प्रयत्नों को हमारा समर्थन है। अब देशद्रोही की उठ बैठ के बात करने वाले, हर किसी को थोड़ा बहुत आंदोलन किया, कोई और जन मुद्दों को लेकर निकला तो उसको तुरंत देशद्रोही का ठपका देकर बोलने वाले लोग, इतिहास में इनका क्या गिरेबान है, इनका इतिहास क्या है, उसको अगर गौर से देखेंगे तो बहुत हैरानी होगी आप लोगों को। ये लोग सेकंड वर्ल्ड वॉर में अंग्रेज़ों को समर्थन देने के लिए कांग्रेस की अनुपस्थिति का फायदा उठाकर इन्होंने सरकारें बनाई है और नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर से लेके बंगाल तक हिंदू महासभा और मुस्लिम लीग की सरकारें उन्नीस सौ सैंतालीस छियालीस तक रही है। ये इतिहास है, ये कोई मैं अपने मुंह से नहीं कह रहा हूँ। ये जो विभिन्न तरह के दस्तावेज लेकर जो मैं बैठा हूँ, इन सब चीज़ों में आप लोगों को ये सब चीज़ें मिल जाएगी। ये जो पार्टीशन के ऊपर दर्जनों किताबें हैं, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हैं। आजकल तो विकीपीडिया, गूगल सर्च करने से भी, और किताबें इस बात को लेके सिर्फ भारत या सिर्फ <clears throat> हमारे यहाँ ही लिखा नहीं गया है, पाकिस्तान में भी मुझे ऐसी किताबें मिली है, बांग्लादेश में भी मिली है। तो इसलिए पूरा सब कॉन्टिनेंट जो उपमहाद्वीप में बार बार बोलता रहता हूँ, कि कई लोगों को आखरता होगा कि यह आदमी भारत क्यों नहीं बोलता है। ये पूरा उपमहाद्वीप जो है ये सब कॉन्टिनेंट की समस्या है और इस समस्या को जिस ढंग से अंग्रेजों ने बखूबी इसका उपयोग किया और अपने खुद के राज चलाने के लिए उन्नीस सौ उनचालीस में ये दोनों कम्युनल तबके हैं, एक एक्सक्लूसिव मुस्लिम पार्टी जिसका नाम ही मुस्लिम लीग है, एक एक्सक्लूसिव हिंदू पार्टी जिसका खुद का नाम ही हिंदू महासभा है, और ये एक दूसरे के देखा देखी में जैसे तरबूज लेके खरबूजे रंग बदलता है वाली। और आज भी वर्तमान भी राजनीति में सैयद शहाबुद्दीन से लेके ओवैसी तक भी अगर हम देखेंगे तो ये एक दूसरे को ही मदद करते हैं। सैयद शहाबुद्दीन ने जब बाबरी मस्जिद <clears throat> वाला उनका अपना एक बनाया था, उसके पहले उन्होंने उन्नीस सौ पचासी छियासी में शाहबानो के मसले को लेके जो मुसलमानों में अभियान चलाया था, और उसी का फायदा बाबरी मस्जिद राम मंदिर आंदोलन को मिला है। मैं तो आगे जाके कहता हूं कि बाबरी मस्जिद राम मंदिर आंदोलन की नींव डालने का काम सैयद शहाबुद्दीन और शाहबानो के मसले को लेके मुसलमानों ने जो राजीव गांधी के ऊपर दबाव डालकर जो कानून बदलने के लिए मजबूर किया था पार्लियामेंट में, वो भी एक कारण है। संघ परिवार ये सब बातों को लेकर तो जब से स्थापना की तब से अपने तरह से बोल बोल रहा, लिख रहा है, लेकिन उनको ये जो प्रैक्टिकल कामयाबी अब चालीस पैंतीस सालों के भीतर में जो मिली है, इसमें मुस्लिम राजनीति, मुस्लिम कम्युनल राजनीति भी एक बहुत बड़ा कारक है। और जिसमें मुस्लिम लीग की स्थापना से लेके वर्तमान अलग अलग मुस्लिम तंजीमें जो भी बनती है, आज भी आज भी नरेंद्र मोदी या मोहन भागवत या किसी भी हिंदुत्ववादी तत्वों को उपयोगी होते हैं यही लोग। और इस कारण आप ये दोनों की चर्चा किए बगैर कोई भी बंटवारे की बात से लेके, सांप्रदायिकता की बात से लेके, राष्ट्रीय एकात्मता की बात से लेके किसी बात का आप ठीक से निचोड़ नहीं निकाल सकते हैं। तो इस कारण अल्पसंख्यक समुदाय का ये जो सांप्रदायिकता वाला जो पूरा मामला है, जिसको अंग्रेजों ने बहुत बहुत ही चतुराई से इस्तेमाल किया है और उन्होंने खूब हवा दी है इन चीज़ों को। मुस्लिम लीग तो एक तरह से अंग्रेजों की मतलब अडॉप्ट की हुई, गोद ली हुई पार्टी रही और उसी ढंग से हिंदू महासभा भी। भले किसी ज़माने में विनायक दामोदर सावरकर जी का आज़ादी का आंदोलन का कुछ उनका रिकॉर्ड मिलेगा, लेकिन उसके बाद से जब वो माफ़ी मांगकर जब छूट के आए थे, वो लगातार उनका जो भी एक तो वो भी है कारक। उन्नीस सौ में उन्होंने अहमदाबाद के अधिवेशन में बाकायदा द्विराष्ट्र सिद्धांत का घोषणा की है। किताब तो है ही 1907 में ही वो अंडमान जेल से बाकायदा हस्तलिखित लेकर आए थे द्विराष्ट्र का या टू नेशन थ्योरी का। 1940 में लाहौर में जिन्ना जी ने भले प्रस्ताव पारित किया होगा, लेकिन ये सब चीज़ों के बीज इतिहास में कैसे कैसे मिलते हैं, तो इसको अगर हम ईमानदारी देखेंगे, और भी मैं उसके पीछे जाना चाहूँगा। 1913 साल के ट्रिब्यून के लगातार सीरीज में लाला लाजपत राय जी, जो स्वतंत्रता आंदोलन में <clears throat> ब्रिटिश लाठी चार्ज के कारण मारे और उनके लिए शहीद भगत सिंह, सुखदेव राजगुरु भी फांसी पे चढ़े हैं। लाला जी के लाठी के कारण ही उनको गुस्सा आया था तीनों युवकों को, और उन्होंने <clears throat> असेंबली में बम का जो <clears throat> एक कोशिश की थी और जिसके कारण उनको फांसी चढ़ाई गई। तो ये सब चीज़ों को पीछे अगर हम देखेंगे तो लाला जी के भी तेरह आर्टिकल्स है। ट्रिब्यून नाम का अखबार जो आज भी शायद चंडीगढ़ या दिल्ली से निकलता है, उस ज़माने में वो लाहौर से निकलता था, और उस ट्रिब्यून में तेरह आर्टिकल्स है टू नेशन थ्योरी को लेके। यानी ये जो बात है ये सिर्फ किसी अकेले जीना के मत्थे मढ़कर, किसी अकेले एक्स वाई जेड को नहीं, इसमें कई सारे है कारण जिसमें हिंदू मुसलमान एक साथ नहीं रह सकते, हिंदू मुसलमानों का ऐसा ऐसा, हिंदू मुसलमान का वैसा वैसा है। हमारे कुछ लोग उसके ऊपर अलग काव्य भी करते रहते, गंगा जमुनी संस्कृति हम भी कभी कभी बोलते हैं, लेकिन वास्तविक अगर स्वीकार करना होगा तो उस ढंग से हिंदू मुसलमानों का मामला जो है ये इतिहास के क्रम में किस ढंग से बिगाड़ने का, किस ढंग से डिवाइड एंड रूल के लिए इस्तेमाल किया गया, वही बंटवारे के लिए कारक हुआ है। और उसमें जो मौका मिला है दूसरे महायुद्ध का, उस दूसरे महायुद्ध के बाद में आ, समय में जो अंग्रेज जो कि प्रोटेस्ट में कांग्रेस मंत्रिमंडल से बाहर हो गई और मुस्लिम लीग और हिंदू महासभा के मंत्रिमंडल बने, और ये भारत के बंटवारे के भी लिए एक बहुत बड़ा गति देने का काम किया है। ये जो कांग्रेस ने अपने राजनीति के लिए वो प्रोटेस्ट किया, वो सही गलत की चर्चा योगी अरविंद जी ने अपने एक निबंध में की है, उस पर मैं कभी अलग से जाऊंगा। क्रिप्स मिशन अगर माना होता तो ये नहीं हुआ होता वगैरह, लेकिन आज के समय के बंधन में मैं इतना लंबा नहीं खींचना चाहता हूँ। लेकिन संक्षेप में अगर कहा जाए तो ये सब ऐसे कई ऐतिहासिक जो कारण हैं जिनको हम ईमानदारी से कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। हम ये नहीं मानते कि इसमें कारण कुछ हमारे भी अपने की तरफ से है, कुछ और भी है। ये सब मिलाकर बंटवारे के ऊपर ईमानदारी से चर्चा करने की तैयारी बहुत कम लोगों की रहती है। सब शॉर्ट टर्म में बहुत सिंप्लीफाई करके मोहम्मद अली जिन्ना, मुस्लिम लीग इतना बोल के इस बात को वो मुसलमानों के मत्थे मढ़ के चलते हैं। लेकिन इसमें दोनों तरफ से, मैंने कहा ना परसों के टॉक में कि ताली दोनों हाथों से बजती है, तो हिंदू महासभा की चर्चा उतनी नहीं होती है। जितने भी बंटवारे की किताबें हैं सभी में मैं देख रहा हूं कि मुस्लिम लीग मोहम्मद अली जिन्ना, मुस्लिम लीग मोहम्मद अली जिन्ना, लेकिन इसमें हिंदू और जिन्ना जो बार बार जो मुसलमानों को डरा रहे थे कि मुस्लिम <clears throat> अल्पसंख्य है और हिंदू बहुल मुल्क में उनको न्याय नहीं मिलेगा, सामाजिक रूप से राजनीतिक रूप से उनको दोयम दर्जे का <clears throat> रहेगा, ये बताने के लिए जिन्ना को ग्राउंड कहाँ से मिला? जिन्ना कोई अपनी खुद की कल्पना से इमेजिन करके थोड़ा कह रहे थे। भाई इस मुल्क में इस ढंग की चर्चा करने वाली तंजीम है ना, जिसका नाम राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है, वही हू द नेशन डिवाइड और बंच ऑफ थॉट, जिसमें भी किताब का नाम लिख रहे कि किन्होंने डिवाइड किया, और उसी में भी लिख रहे हैं कि ये किस ढंग से ये कौन कौन लोग हैं और कैसे कैसे लोग हैं और क्या लोग हैं। तो ये जो एकदम परस्पर विरोधी जीवन जीने वाले, परस्पर विरोधी लिखने वाले, परस्पर विरोधी सोचने वाले जो लोग हैं, ये भी इसमें बहुत बड़ा एक कारक है कि जिन्होंने हमारे देश में, और मैं अभी भी सावधान कर रहा हूँ, अभी भी जिस ढंग की राजनीति संघ परिवार और मुख्य रूप से bjp जो कर रही है, और बंगाल इसका ताज़ा उदाहरण है, जिस ढंग से बंगाल में बहुसंख्य समुदाय को प्लीज करने के अलग अलग जो कार्यक्रम और अलग अलग तरह के नारे अलग अलग तरह के जो मैं देख रहा हूँ गत कुछ दिनों से, ये भारत के गृह मंत्री पद पर रहते हुए, भारत के प्रधानमंत्री पद पर रहते हुए लोगों को शोभा नहीं देता है। क्योंकि इस ढंग से बंगाल में आज भी सच्चर कमीशन के हिसाब से भारत के सबसे ज़्यादा प्रतिशत में मुसलमान रहते हैं। और इसलिए माइनॉरिटी इनसिक्योरिटी सिंड्रोम जो है, ये बंटवारे के लिए एक बहुत बड़ा कारक बनता है, जो इतिहास में उन्नीस सौ छियालीस सैंतालीस का तो ताजा उदाहरण है ही, लेकिन दोबारा इस ढंग की माइनॉरिटीज़ के ऊपर इनसिक्योरिटी की राजनीति अगर दिन प्रतिदिन हवा दी जाएगी और उसके लिए ओवैसी जैसे भी लोग माइनॉरिटीज़ को प्लीज़ करने के लिए, माइनॉरिटीज़ को हवा देने के लिए वो भी उधर से कोशिश कर रहे कि मुसलमानों ने एक संगठित होना चाहिए, मुसलमानों ने हिंदू डोमिनेशन का प्रतिकार करना चाहिए। तो ये एक दूसरे के देखा देखी में वर्तमान भारत की सरकार और कई प्रदेशों में भी वो अपने <clears throat> खुद की पार्टी की सरकार बनाए हुए हैं, इनका तो एक्सक्लूसिव एजेंडा है हिंदू मुस्लिम कॉन्फ्लिक्ट। ये तो भारत के संविधान को जबरदस्ती से शपथ लेकर राज करने का नाटक तो कर रहे हैं, लेकिन वास्तविक रूप से इनकी जो मंशा है वो तथाकथित हिंदू राष्ट्र के तहत, जिसमें राम मंदिर इनके लिए किसी अस्पताल, किसी यूनिवर्सिटी, किसी सड़क, किसी लोगों के आम <clears throat> जो डे बाय डे के जीवन की समस्या से ज़्यादा मंदिर, मस्जिद, ये चीज़ें जिनके लिए अहम विषय बनते होंगे, यही राजनीति आज से सौ अस्सी नब्बे साल की गई। उसी राजनीति के फलस्वरूप देश के हमारे बंटवारे के, और उसी का फायदा इस देश में राज करने वाले जो भी अंग्रेज थे उनको मिला, उन्होंने बखूबी इसका फायदा उठाया। दोनों तंजीमों को हवा दी, दोनों को अलग अलग तरह से प्लीज किया, और उसी के बदौलत लाहौर का प्रस्ताव 23 मार्च 1940 का जिन्ना साहब ने पारित करवाया। और पाकिस्तान शब्द उनके आंखों के सामने था भी नहीं। 1933 में कैम्ब्रिज में एक चौधरी नाम का लड़का, हबीबुल चौधरी नाम का पढ़ रहा था, उसने पाकिस्तान शब्द कॉइन किया है। जिन्ना या किसी भी और मुस्लिम लीग के लीडर के सामने तो ये नाम भी नहीं था, वो तो सिर्फ एक अलग मुल्क या अलग तरह का हमको अधिकारों का कुछ चाहिए वगैरह, इस ढंग का उनका थोड़ा <clears throat> बहुत बिखरा बिखरा था उनका सपना। लेकिन वो जो लड़का था कैम्ब्रिज में पढ़ने वाला, उसने पाकिस्तान शब्द दिया, उसने एक मुल्क के कंसेप्ट कॉइन की बाकायदा। और उसके बाद में और जब मैं दो बार पाकिस्तान जाने की बात बार बार बोल रहा हूँ, मैं तो पाकिस्तान में भी, लाहौर प्रेस में भी और कराची प्रेस में भी बोला हूँ कि भारत से अलग होने के बाद में पाकिस्तान ने अगर अपनी खुद की प्रगति की होती, सड़कों से लेके अस्पतालों से लेके कृषि व्यवस्था से लेके शिक्षण से लेके हर तरह की बातों में मुझे पाकिस्तान में भारत से ज़्यादा खस्ता हाली दिखी। मुझे खुशी हुई होती कि अगर पाकिस्तान ने तरक्की की होती, जैसे पश्चिम जर्मनी, पूर्व जर्मनी के बारे में कहा जाता है, और इसीलिए वो आज एक भी हो गए। तो इस ढंग से भारत और पाकिस्तान में दोनों में से कोई भी अगर थोड़ी भी कोई तरक्की किया होता, बदहाली के बारे में मुझे तो दोनों एक ही जगह पे खड़े नजर आते। थोड़ा एक आध दो कदम भारत अस्पताल और कुछ कुछ बातों के, वो भी प्राइवेट है, मेजॉरिटी आधुनिक अस्पतालों का जो पूरा मामला है जखीरा, वो एक और अलग विषय है। हेल्थ टूरिज्म का जो मामला है वो तो मैं डील करूंगा कभी इसी लाउड टॉक में, उस पर मैं आज नहीं जाता हूँ, नहीं तो और विषय लंबा हो जाएगा। लेकिन मुख्य बात है, बंटवारे के बावजूद भी पाकिस्तान का जो हाल है और भारत का भी जो हाल है, क्योंकि दोनों का पूरा समय जो है वो एक दूसरे के शत्रुत्व दिखाने में, आर्मी और आर्मी के लिए जो भी साजो सामान लगता है वो, उसके लिए जो भी बजट बनाना पड़ता है वो, ये सब चीज़ें लेकर आज किसान भाई अपने खुद के मामूली से फसल के दामों के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, पैंतीस <clears throat> छत्तीस दिन होने जा रहे हैं उनको ठंड में, वो सरकार देने के लिए तैयार नहीं है। कोविड के समय में क्या हमारे हेल्थ सर्विसेज की स्थिति वो स्पष्ट हो गई है, एक्सपोज हो गया भारत भी कि कहाँ खड़ा है हम आरोग्य के बारे में। कुपोषित बालकों का मृत्यु दर दुनिया में भारत का कितना संगीन लेवल का है, ये सभी हेल्थ सर्विसेज में काम करने वाले लोग बताते हैं। पाकिस्तान से भी बदतर है ये सब चीज़ों में। गुजरात तक, जिस गुजरात मॉडल गुजरात मॉडल की बात करते रहते प्रधानमंत्री और गृह मंत्री, उस गुजरात में भी डब्ल्यू एच ओ का कहना है। तो इस ढंग से बंटवारा करके दोनों मुल्कों का जो वर्तमान जो मैं माहौल देखता हूँ, सोशल, पॉलिटिकल, पॉलिटिकली तो पाकिस्तान के नसीब में तो 20-25 साल भी नहीं है जनतंत्र के, जो भी कुछ है वो पूरा आर्मी का ही मामला है। तो बंटवारे से पाकिस्तान को कितना फायदा हुआ ये तो हम अपने आंखों से देख के आए हुए हैं। और मेरे को जहाँ तक मेरा ऑब्जर्वेशन है, क्योंकि मैंने लाहौर और कराची दोनों प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में साफ-साफ पूछा कि बंटवारा करके आपने क्या पाया।
और एक तो मेरे मुंह पे तमाचा मारना चाहिए था या कम से कम मेरे को मेरी पिटाई हो जानी चाहिए थी दोनों जगह पर, लेकिन मेरा सवाल सुन के काफ़ी लोगों ने, सामने वाले जो भी पत्रकार, और मैं ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात कर रहा हूँ, मीट द प्रेस, लाहौर में भी और कराची में भी, एक भी पत्रकार बुजुर्ग से लेकर जवान तक की हिम्मत नहीं हुई कि इसका वो समर्थन करते या उन्होंने मुझे जवाब दिया होता। सबके सब मौन हो गए थे, चुप हो गए थे, गर्दन नीचे हो गई थी, क्योंकि वो भी आज खुद एहसास कर रहे हैं कि पाकिस्तान बना के क्या पाया है। सचमुच हिंदू मुस्लिम समस्या का हल पाकिस्तान होके हुआ होता तो मेरे जैसे भी आदमी को जो पचास साल से ये जद्दोजहद कर रही वो नहीं करनी पड़ी होती, लेकिन नहीं हुआ है। उल्टा एक सत्ता के टुकड़ों के लिए, जिसको मैं कुत्ते वाली <clears throat> मानसिकता बोलता हूँ, कि इस ढंग से सत्ता के लिए हिंदू मुसलमान हिंदू मुसलमान कार्ड खेल के राज करने वाले भारत के लोग हो या पाकिस्तान के लोग हो या बांग्लादेश के लोग हो, ये लानत है इनके ऊपर, क्योंकि ये ऐसी मानसिकता है कि हिंदू और मुसलमान, भारत के 35 करोड़ मुसलमान है और 100 करोड़ के आसपास हिंदू अगर हम मान लेते हैं एक मुश्त, ये सभी कहीं नहीं जाने वाले हैं। एक बंटवारा होने के बावजूद आप उसमें से कुछ सबक नहीं सीखे हैं। भारत के बंटवारे की कहानी ये विषय पर मैं आज गौर कर रहा हूँ। उस बंटवारे ने हमको तो बहुत एक तरह से सीख दी है, नसीहत दी है। उससे सीखने के बजाय एक सांप्रदायिक पार्टी भारत जैसे दुनिया के सभी धर्मों के रहवास वाले देश में एक सांप्रदायिक पार्टी, एक हिंदू दल आज की तारीख में इस देश में राज करता है, ये फेल्यूर है भारत के सेकुलरिज्म का, भारत के संविधान का, भारत के जनतंत्र का भी ये अपमान है। तीस पैंतीस इकतीस प्रतिशत लोग वोट देकर अगर हाईजैक करते हैं पार्लियामेंट को, विधानसभाओं को, और वो अपना राज करते हैं। और पाकिस्तान में भी, दुनिया के किसी भी मुल्कों में धर्म के नाम पर, रेस के नाम पे दुनिया में क्या हुआ है, इतिहास आज से अस्सी नब्बे सौ साल पहले का मालूम है। फैशिज्म के ऊपर बात आएगी तो उस पर भी मैं कभी कहूंगा। लाउड सीरीज में मैं बहुत कुछ विषयों पे बोलने वाला हूँ, बहुत कुछ मेरे मन में सब बातें बहुत दिनों से उबल रही है। बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म मिला है कि जिसके बहाने मैं इन विषयों के ऊपर रोशनी डालने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये सब चीज़ों में बंटवारा भारत का जो अलग-अलग कारणों से हुआ है, उसमें हिंदू मुस्लिम समस्या का सहारा लेकर अंग्रेज़ों ने बहुत चतुराई से, क्योंकि इसमें अंग्रेज़ों का और जो भी साम्राज्यवादी ताकतें उनका भविष्य का भी बहुत बड़ा राजनीति का पार्ट है। अगर यही एक मुश्त भारत रहा होता तो देख लीजिए दोनों का थोड़ा रक्षा का बजट क्या रहा होता, कि एक ही रक्षा बजट रहा होता, और किसके साथ की रक्षा की बात थी।
हिमालय के अगर उस तरफ वाला चीन वाला मामला छोड़ दे, वो भी क्या संबंध बने होते क्या नहीं बने होते वो अलग बात है, वो तो हाइपोथेटिकल बात हो गई। ईरान के साथ कौन सा झगड़ा था हमारा सदियों से, जब भारत पूरा संयुक्त भारत था। और आज जो मैं <clears throat> जिस जायदान पर <clears throat> होकर आ रहा हूँ पाकिस्तान से जाकर, ईरान का पहला शहर, मैं खुद इतिहास खंगाल के देख रहा हूँ तो वो तो ढाई हजार तीन हजार साल से मुझे कह रहे थे ईरानी कि हम भारत के साथ में कितने कंफर्टेबल लोग हैं। और मैं महाराष्ट्रियन आदमी हूँ। जब ईरान में मैं तेहरान से लेके खोम से लेके केरमान से लेके इस्फहान से लेके सब जगह के यूनिवर्सिटीज़ में और अलग अलग जगहों पर भाषणों में सभाओं में जब मैं बैठा था तो इंटरप्रेटर को मैंने बाद में ट्रांसलेशन करने के लिए मना किया, क्योंकि मैं महाराष्ट्रियन होने के नाते मेरे को पर्शियन समझने में कोई दिक्कत नहीं जा रही थी। और बाद में मैंने जब हमारे लिंग्विस्टिक मित्र अशोक शाहनी जी को वापस आने के बाद जब पूछा, मुंबई एयरपोर्ट से सीधे उनके घर गया, उन्होंने बोला बिल्कुल मराठी के साठ सत्तर पचहत्तर प्रतिशत शब्द है पर्शियन से आए हुए हैं, शिवाजी महाराज की खुद की राजभाषा पर्शियन थी। तो इस ढंग से हमारा ईरान के साथ का जो संबंध है, तो मूल मुद्दा रक्षा का है, मूल मुद्दा हमारे साथ के तथाकथित सो कॉल्ड दुश्मन वाली कंसेप्ट का है। तो उस ढंग से तो अगर एक मुश्त भारत रहा होता तो आज भारत की क्या तरक्की हुई होती, आज भारत कहाँ पहुंचा गया होता, जिस महाशक्ति की बात बार बार प्रधानमंत्री बोलते थकते नहीं है, और वो दूसरी तरफ सांप्रदायिकता की भी राजनीति करते हैं। तो सांप्रदायिकता की राजनीति करने वाले लोगों की तरफ से महाशक्ति ये कभी भी हजार साल हो जाएंगे तो भी नहीं बनेगा, क्योंकि डिवाइड एंड रूल जो अंग्रेजों ने किया और भारत को कमजोर किया, और वही करते करते राम मंदिर बाबरी मस्जिद की बातें करते करते डिजिटल india, महाशक्ति, ये बहुत परस्पर विरोधी बातें हैं। जब एक मुश्त भारत हर तरह के कम्युनिटीज को ये भारत मेरा देश है ऐसा नहीं लगता, ये देश मेरा है, साने गुरुजी की भाषा में पैर के अंगूठे को अगर कांटा चुभा तो आंखों में आंसू आते हैं, पैर को नहीं। इस ढंग से कश्मीर को या कन्याकुमारी को कुछ होता है तो मुझे नागपुर में बैठ के दुख होना चाहिए। मुझे हमारे देश के किसी भी हिस्से में होने वाली किसी दुर्घटना या घटना के बारे में उतना ही दर्द, उतनी तकलीफ होनी चाहिए जितनी मुझे मेरे अपने घर में, मेरे अपने गांव में, मेरे अपने महाराष्ट्र में होने को होती है। वो साने गुरुजी ने राष्ट्रीय एकात्मता का सूत्र के रूप में कहा है कि ऐसी एकात्मता है कि जो एकात्मता पैर के अंगूठे को कांटा चुभने के बाद में आंखों में पानी लाती हो। तो हमको वो दर्द बंगाल के बारे में होना चाहिए, बिहार के बारे में होना चाहिए, कश्मीर के बारे में होना चाहिए। कश्मीर को बंदूक की नाली पर कश्मीर पर अलग से कभी इसी लाउड टॉक में मैं कहूँगा, वो तो मेरा बहुत फेवरेट सब्जेक्ट है, उस पर तो मैं एक घंटा आराम से बोल सकता हूँ। तो इस ढंग से हमारे देश में अलग अलग जगहों पर आज आज़ादी के तिहत्तर साल के बावजूद, बंटवारा करने के बावजूद सेना का सबसे ज़्यादा उपयोग सीमा से ज़्यादा इंटरनल सिक्योरिटी के नाम पे किया जा रहा है। ये फेल्यूर है, नेशन बिल्डिंग का भी एक तरह से फेल्यूर है। आज 25 प्रतिशत क्षेत्र जो है हमारा देश का एक चौथाई आबादी लगभग सेना और पैरामिलिट्री इसमें है। तो बंटवारे के बाद का हिंदुस्तान बहुत कंफर्टेबल है, बहुत सुरक्षित है, ऐसी मानने की व्यवस्था नहीं है। और ये सिर्फ मुस्लिम वाला इलाका नहीं है, ये इलाके कुछ आदिवासी है, कुछ ऐसे ऐसे इलाके हैं कि जो आक्रोश में आज़ादी के बाद से अलग अलग जो आकांक्षाएं बढ़ती है। तो इसलिए बंटवारे के भारत भारत को आज अगर तिहत्तर साल के बाद में बंटवारे के बाद में राहत मिली होती, बंटवारे के बाद में भारत अगर कुछ दो कदम आगे बढ़ गया होता, आज भारत की सबसे ज़्यादा समस्या क्या है? गरीबी, भुखमरी, हेल्थ सर्विसेज, शैक्षणिक वगैरह तो बातें हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा फोकस जा रहा है सांप्रदायिकता के ऊपर। सबसे ज़्यादा चर्चा अखबारों से लेके टीवी से लेके मीडिया से लेके सोशल मीडिया तक, और मुझे भी गला सूखने तक का तो बार बार इस बात पे बोलना पड़ रहा है, सांप्रदायिकता, सांप्रदायिकता, सांप्रदायिकता। मैं फिर से चेतावनी दे रहा हूँ, फिर से मैं हाथ जोड़ के प्रार्थना कर रहा हूँ कि सांप्रदायिक राजनीति भारत जैसे 135 करोड़ मुल्क को ले डूबेगी। इतिहास के क्रम में सांप्रदायिकता की कीमत क्या क्या चुकाई, जिस विषय पे मैं आज फोकस कर रहा हूँ, वो सांप्रदायिक राजनीति का ही फल है। और आज भी अगर सांप्रदायिक शक्तियां बाज नहीं आती है, वर्तमान सत्ताधारी दल जितना सांप्रदायिक है उतना शायद भारत में और कोई किसी को हम नहीं कहेंगे। रोज इस ढंग से लव जिहाद के नाम से लेके गाय से लेके क्या क्या चीजें, ये मेरे जैसे आदमी को और एक बंटवारे का डर लग रहा है, क्योंकि आप इस ढंग से डिवाइड एंड रूल वाली राजनीति जो कभी अंग्रेज करते थे, आज आप भी वही कर रहे हैं। आप उस समय भी उनको सपोर्ट किए, उस समय भी उनके साथ हाथ मिलाए, उनके साथ अलायंस किए, और आज भी आप वही कर रहे हैं। तो अब मुझे उनसे ज्यादा बाहर आम भारतीयों को समझाने की नौबत आ पड़ी है कि भारत के आम नागरिकों ने समझ लेना है कि देशभक्ति का ढिंडोरा पीटने वाले, देशभक्ति का आए दिन मंत्र जपने वाले, दूसरों को देशद्रोहियों का तमगा लगा देने वाले लोग आज खुद कौन है?
इनके इस ढंग की राजनीति से, इनके इस ढंग से अलग अलग तरह के जो नारे हैं, अलग अलग तरह के जो ये आंदोलन खड़े करते हैं समय समय पर, इनसे मुझे आने वाले दिनों में और कई बंटवारे के डर लगता है। मेरे जैसे राष्ट्रीय एकात्मता के ऊपर काम करने वाले आदमी को ये भय है कि इस ढंग की कम्युनल राजनीति करने का जो फल तिहत्तर साल पहले जिसका जीना ने भी लाभ उठाया, सावरकर जी ने भी लाभ उठाया और अंग्रेजों ने तो बहुत बड़े पैमाने पे उठाया। हालांकि उनको जाना पड़ा उन्नीस सौ सैंतालीस तो अलग बात है, लेकिन जाकर आज जिस ढंग से वो यहाँ पर एक मार के गए हैं खूंटी भारत पाकिस्तान के बीच में, पैलेस्टाइन इसराइल के बीच में, और दुनिया के कई सारे जो शुरुआत की मेरे मैंने प्रस्तावना में कहा है, तो इस ढंग से साम्राज्यवादी ताकतों ने दुनिया में डिवाइड एंड रूल के नाम पर जिस ढंग की राजनीति करके रखी हुई है, कोरिया है, वियतनाम है, कंबोडिया है, बहुत सारे दुनिया के मुल्कों को बांट के रखा हुआ है और आपस में उनका जिस ढंग से शक्ति क्षरण हो रहा है, ये सब चीज़ों को लेकर मेरा, मैं तो वैश्विक जय जगत वाला आदमी हूँ और मेरे को दर्द भारत के बंटवारे के साथ साथ कोरिया के, वियतनाम के, जर्मनी के और किसी भी तरह के बंटवारे का, और मुख्य रूप से फिलिस्तीन के बारे में, क्योंकि मैं भारत फिलिस्तीन संघ का अध्यक्ष भी हूँ और दो बार मैं भी फिलिस्तीन की समस्या को लेकर वहाँ गया हूँ। तो जिस ढंग से लोगों को, जैसे वो हफ्ते वाले बाजार में कई जगह आदिवासियों के क्षेत्र में मैंने वो मुर्गों को दारू ड्रॉपर से पिलाकर उनको आपस में एक दूसरे के ऊपर झगड़ा करने के लिए, एक दूसरे को हमला करने के लिए लगा देते हैं, वैसा ये जो बंटवारे कर करके लगा दिया है, तो लगाने वाले का तो अपना इंटरेस्ट जो भी हो, जो पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल, लेकिन हम हम उस देश में रहने वाले जो भी अलग अलग मुल्कों के लोग हैं, उन्होंने तो इसमें से सीखना चाहिए ना। ये तो हम लोग अगर चाहे तो इसको हम रोक सकते हैं, उन्नीस सौ छियालीस सैंतालीस में भी रोक सकते थे और आज भी जिस ढंग की राजनीति चल रही है इसको रोकना हमारे अपने हाथ में है। हम हम यहाँ रहते हैं, हम भुक्तभोगी है, हम इन चीज़ों का परिणाम भुगत रहे हैं और इस कारण इस ढंग की राजनीति पहले भी की गई है और आज भी जो की जा रही है, आज तो वो परवान पे है। भारत के इतिहास के क्रम में सांप्रदायिक शक्तियों को कभी इतनी ताकत नहीं प्राप्त हुई थी जितनी आज है, और इस कारण मेरी चिंता का विषय यह है कि सांप्रदायिक शक्तियां भारत के ऊपर राज करना, भारत की राष्ट्रीय एकात्मता को, भारत के एक राष्ट्र की संकल्पना को हम एक तरह से बम बारूद लगा देने वाली बात है, क्योंकि इनकी राजनीति का जो, इनकी जो फितरत है वो सांप्रदायिकता से अलग जा नहीं सकती है। ये उसी के इर्द गिर्द में ये काम कर रहे हैं, तो इनको तो सुधारने का काम शायद सौ साल होने जा रहे नहीं हो सकता है। तो आम आदमी ने समझकर इन शक्तियों को पराजित करने का काम, और खाली भारत का नहीं, मैं तो ये बात बांग्लादेश में भी, मैं भारत पाकिस्तान बांग्लादेश महासंघ का सचिव भी हूँ, मैं डॉक्टर राम मनोहर लोहिया का अनुयायी हूँ। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने कभी भारत महासंघ का संकल्पना कॉइन की है और उनके पीछे की यही भावना थी कि आप अपना रिलीजन जो कुछ है व्यक्तिगत आपके जीवन में जो कुछ है आप पालन कीजिए, लेकिन ये जो भौगोलिक और पॉलिटिकल और जिस ढंग से ये बंटवारा करके रख दिया गया और एक दूसरे के साथ झगड़ने में जितना हमारा समय जा रहा है, तो ये सब चीज़ों को देखते हुए इसमें से हमने सीखना है। भारत के बंटवारे की कर्म कहानी बताने के लिए मैं बैठा हूँ, लेकिन ये हमको सबक भी है कि आने वाला अगर कोई बंटवारे के बीच अगर कोई आज डाल रहा है तो वर्तमान सत्ताधारी दल के लोग, वर्तमान सत्ताधारी दल को कंट्रोल वाला संघ परिवार, ये जिस ढंग से हिंदुत्व की राजनीति कर रहे हैं, जिस ढंग से हैदराबाद से भी कोई मुसलमान इस ढंग से मुस्लिम राजनीति कर रहे हैं, ये सब और हमारे किसी और बंटवारे के लिए भारत को शायद सामना करना पड़ सकता है। और ये चेतावनी देकर मैं रुकता हूँ क्योंकि एक घंटा होने जा रहा है, लेकिन आने वाले दिनों में मैं और भी विषयों के ऊपर रोशनी डालने जा रहा हूँ। मैं कश्मीर के बारे में अलग से बोलूँगा, मुस्लिम पूरा जो पॉलिटिकल इस्लाम है उसके ऊपर भी मैं अलग से बोलने वाला हूँ। आज भारत के बंटवारे के बारे में बहुत बड़ा विषय है, उस पर आज मैं पूरा न्याय दे सका ऐसा मुझे भी समाधान नहीं है, लेकिन समय का मामला है, लगभग चार <clears throat> सवा चार होने जा रहे हैं, तो इसलिए मैं इस बात को यही विराम देता हूँ कि इस बंटवारे से आज हमको यही सीखना है कि अगर दोबारा कोई बंटवारा नहीं चाहिए तो सांप्रदायिक राजनीति से हमने कई कदम दूर रहना चाहिए। ये चेतावनी देकर मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ। नमस्कार।